Good morning friends, AJMER CARRIAGE WORKSHOP North Western Railway JE C&W departmental question paper में आप लोग का स्वागत है। फर्स्ट पार्ट में 55 क्वेश्चन तक सॉल्व हो गया था, तो आज 56 नंबर क्वेश्चन से सॉल्व करेंगे। तो डायरेक्ट क्वेश्चन में चलते हैं। Maintenance and operating instruction for bogie petroleum tank wagon type BTPN is. तो यहीं पर देखिए आरडीएसओ टेक्निकल पैम्पलेट के बारे में बोला गया है बीटीपीएन वागन के लिए बॉगी पेट्रोलियम टैंक वागन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा जी नाइन्टी हो जाएगा, ऑप्शन बी के साथ चलिए। इसके साथ साथ जी एटी फाइव का देखेंगे टेक्निकल पैम्पलेट। बक्सन एस वागन के लिए, बक्सन एस वागन के लिए स्लाइडिंग रूफ कवरिंग का, स्लाइडिंग रूफ, स्लाइडिंग रूफ कवरिंग इसके बारे में इंस्ट्रक्शन और मेंटेनेंस है बक्सन एस वागन के लिए G eighty five R D S O technical pamphlet में। जी एटी सिक्स ये B T P G L N wagon के लिए, liquefied petroleum gas tank wagon का इसमें इंस्ट्रक्शन और मेंटेनेंस दिया गया है। G eighty six, G ninety two, G ninety two I R S A six hundred जो कि वागन स्टॉक के लिए एस ए बी है, I R S A four fifty ये कोचिंग स्टॉक के लिए एस ए बी है। तो इसी का ही इंस्ट्रक्शन और मेंटेनेंस के बारे में जी नाइन्टी टू में बताया गया है। Axle load of B T P N tank wagon is, तो यहीं पर देखिए जो B T P N tank wagon bogie tank petroleum pneumatic wagon जो है जिसमें कि पेट्रोलियम प्रोडक्ट ट्रांसपोर्ट होता है, तो इसका एक्सेल लोड पूछा है, तो सिंपली ये आप लोग का 20.32 टन हो जाएगा, ऑप्शन ए के साथ चलिए। Inspection of thickness of H two S O four barrel carried out with, तो यहीं पर देखिए जो थिकनेस हम लोग लेंगे सल्फ्यूरिक एसिड बैरल का, तो इसके लिए आप लोग का जो इंस्ट्रूमेंट यूज करेंगे ये हो जाएगा डी मीटर। तो थिकनेस चेक करेंगे सल्फ्यूरिक टैंक वागन का, इसके लिए हम लोग को डी मीटर का यूज करना पड़ेगा, ऑप्शन ए के साथ चलिए।
Barrel length of BTPN tank wagon, BTPN tank wagon के लिए बैरल लेंथ पूछा है, तो यहीं पर ऑप्शन में देखिए, ऑप्शन चार ऑप्शन जो दिया गया है इसमें आप लोग का कोई भी ऑप्शन करेक्ट नहीं है। तो इसका barrel length BTPN tank wagon के लिए ये कितना हो जाएगा, ग्यारह हज़ार चार सौ अंठावन एम एम हो जाएगा। तो इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, double one four five eight M M. Barrel diameter of BTPN tank wagon is, तो यहीं पर देखिए बीटीपीएन टैंक वागन के लिए क्वेश्चन सब दिया हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका बैरल का डायमीटर पूछ रहा है बीटीपीएन टैंक वागन के लिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये हो जाएगा two eight five zero M M. Distance between coupler to coupler of BTPN tank wagon, तो यहीं पर देखिए बीटीपीएन टैंक वागन के लिए यहीं पर क्वेश्चन है कि आप लोग का कपलर टू कपलर, इसका मतलब हो गया ये लेंथ ओवर कपलर या सीबीसी टू सीबीसी लेंथ, तो ये कितना हो जाएगा, ये आप लोग का हो जाएगा ऑप्शन देख लीजिए, ऑप्शन ए के साथ चलिए, ये हो जाएगा बारह हज़ार चार सौ बीस एम एम। इसी हिसाब से लेंथ ओवर हेडस्टॉक भी देख लीजिए, जो कि हेडस्टॉक से हेडस्टॉक ये ग्यारह हज़ार चार सौ इक्यानबे एम एम हो जाएगा, तो इसको भी नोट डाउन कर लीजिए। During hydraulic testing of master valve in tank wagon the water to be filled up to, तो जब भी मास्टर वाल्व टैंक वागन के लिए इसका हाइड्रोलिक टेस्टिंग करेंगे तो वाटर फिल करना पड़ेगा, तो ये वाटर का लेवल कितना होना चाहिए, कितना वाटर फिलिंग करना चाहिए, तो ये हो जाएगा 150 सेंटीमीटर तक आप लोग का वाटर का लेवल को फिलअप करना है, जबकि मास्टर वाल्व का हाइड्रोलिक टेस्ट करेंगे। ऑप्शन बी के साथ चलिए। Thickness of rubber lining of fragile discs and safety band is, तो यहीं पर देखिए थिकनेस पूछा है, rubber thickness of rubber lining of fragile discs and safety band, important question, ये भी एग्जाम में ऑलरेडी आया हुआ है। तो यहीं पर थिकनेस पूछ रहा है रबर लाइनिंग जो फ्रैगाइल डिस्क के लिए और सेफ्टी बैंड के लिए, ये हो जाएगा पाँच M M. Distance between headstock to headstock of BTPN tank wagon, देखिए यहीं पर क्वेश्चन आ गया है, वही जो ऊपर में डिस्कस हुआ है, headstock to headstock distance, length over headstock BTPN wagon के लिए, तो ये हो जाएगा आप लोग का इलेवन फोर नाइन वन, ग्यारह हज़ार चार सौ इक्यानबे M M. What is the inside barrel diameter of B T P G L N tank wagon, तो यहीं पर liquefied petroleum gas tank wagon, liquefied petroleum गैस टैंक वागन, तो इसके लिए आप लोग का इनसाइड बैरल का डायमीटर पूछ रहा है। इनसाइड बैरल का डायमीटर ये B T P G L N tank wagon के लिए ये कितना हो जाएगा, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये हो जाएगा two four double zero M M, चौबीस सौ एम एम हो जाएगा inside barrel diameter. Length over headstock of B T P G L N tank wagon, liquefied petroleum gas tank wagon के लिए यहीं पर लेंथ ओवर हेडस्टॉक पूछा है, headstock to headstock distance पूछा है, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा अठारह हज़ार एम एम। ऑप्शन बी के साथ चलिए। Tare weight of the B T P G L N tank wagon, यहीं पर टेयर वेट पूछा है liquefied petroleum gas tank wagon के लिए, तो टेयर वेट यहीं पर सिंपली ये हो जाएगा 41.6 टन। ऑप्शन सी के साथ चलिए। तो इसका भी डाटा देख लेते हैं, जैसे कि टेयर कंडीशन में 41.6 ton, carrying capacity B T P G L N tank wagon के लिए 37.6 टन। इसमें आप लोग का ग्रॉस निकल जाएगा, टोटल ऐड कर दीजिए तो ये हो जाएगा 79.20 टन। तो इससे एक्सेल लोड निकालना चाहते हैं B T P G L N tank wagon के लिए, तो यहीं पर एक्सेल का लोड हो जाएगा 17.20 टन डिवाइडेड बाय चार एक्सेल है, चार के साथ इसको डिवाइड कर दीजिए, 19.8 टन हो जाएगा एक्सेल लोड। ये भी जरूर याद रखें B T P G L N liquefied petroleum gas tank wagon के लिए। The mechanical code of bogie petrol tank wagon fitted with pneumatic brake, तो सिंपल यहीं पर ये ऊपर में ही डिस्कस हुआ है, bogie petrol tank wagon simple B T P N हो जाएगा, ऑप्शन ए के साथ चलिए। The mechanical code of bogie liquefied anhydrous ammonia gas tank wagon, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहीं पर देखिए, यहीं पर आप लोग का मैकेनिकल कोड या ट्रांसपोर्टेशन कोड पूछा है, bogie liquefied anhydrous ammonia gas tank wagon, तो एमोनिया गैस टैंक वागन के लिए ये हो जाएगा बी टी ए एल या B T A L N, option A के साथ चलिए। B T L and B T L A L N ये हो जाएगा ammonia gas tank wagon.
The mechanical code of caustic soda tank wagon, caustic soda tank wagon के लिए मैकेनिकल कोड या ट्रांसपोर्टेशन कोड ये हो जाएगा T C N and B T C S, T C S and B T C S. What is the colour code of oxygen cylinder in oxy acetylene gas welding? तो ऑक्सी एसिटिलीन जो वेल्डिंग करते हैं गैस वेल्डिंग होता है, इसमें ऑक्सीजन सिलेंडर और एसिटिलीन सिलेंडर यूज होता है, तो ये भी कलर कोड आप लोग को मालूम होना चाहिए। तो ऑक्सीजन का आप लोग का कलर हो जाएगा ब्लैक हो जाएगा। इसी हिसाब से एसिटिलीन के लिए या जिसको कि डीए बोलते हैं डीजल एसिटिलीन, तो इसके लिए हो जाएगा मैरून कलर या red colour. Under which of the following group C N W parts are enlisted? तो सी एन डब्ल्यू पार्ट्स के लिए ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, कौन सा ग्रुप में ये है? ये thirty two thirty nine group में है, ऑप्शन डी के साथ चलिए। In P L number two one zero seven four double one nine what does nine indicates? तो लास्ट नंबर सबको पता है, इसको चेक डिजिट बोला जाता है, याद रखिए। लास्ट जो डिजिट होगा ये चेक डिजिट होगा। ये न्यू वागन नंबरिंग स्कीम में भी वही लास्ट डिजिट जो होता है चेक डिजिट होता है, सिंपल इसको याद रखिए। तो जैसे कि यहीं पर आप लोग देख सकते हैं जो टू और वन फर्स्ट और सेकंड डिजिट है जो कि ये मेन ग्रुप को इंडिकेट करेगा। इसके बाद जीरो सेवन जो कि आप लोग का तीसरा और चौथा डिजिट है ये सब ग्रुप को इंडिकेट करेगा। इसके साथ साथ फोर डबल वन ये जो है आइटम का सीरियल नंबर को इंडिकेट करेगा, आइटम सीरियल नंबर। और लास्ट में जो नाइन है ये यही क्वेश्चन में आया हुआ है, ये हो जाएगा check digit. Dead stock should be verified after. तो यहीं पर देखिए वेरिफिकेशन, स्टॉक का वेरिफिकेशन देखेंगे तो डेड स्टॉक के लिए क्वेश्चन था, तो डेड स्टॉक के लिए वेरिफिकेशन का इंटरवल कितना है, पीरियोडिसिटी कितना है। तो जैसे कि डेड स्टॉक आप लोग का, जैसे कि आप लोग का ट्वेंटी फोर मंथ तक इसका यूज नहीं हुआ है, प्लस नेक्स्ट ट्वेंटी फोर मंथ में भी इसका यूज होने का संभावना कम है। तो इसी प्रकार का आइटम को हम लोग डेड स्टॉक आइटम बोलेंगे, जैसे कि डेड सरप्लस आइटम आप लोग सुने होंगे, एग्जाम में आता ही है। तो इसमें आप लोग का डेड स्टॉक जो होगा इसका वेरिफिकेशन कब करेंगे, तो ये करेंगे once in a year, one year में करेंगे। तो जैसे कि आप लोग का जो वेरिफिकेशन हो रहा है स्टॉक वेरिफिकेशन, जो आइटम, जो item not issued for 12 month और ओवर, जो कोई भी आइटम जो कि 12 महीने तक इशू नहीं हुआ है या इससे ज़्यादा इशू नहीं हो रहा है, तो इसी प्रकार का आइटम को जैसे भी एक साल में एक बार इसका स्टॉक का वेरिफिकेशन होना ज़रूरी है। The stock of imprest store are verified after every. तो इम्प्रेस स्टोर के लिए देख लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार आ रहा है। जो इम्प्रेस स्टोर होता है इसका स्टॉक का वेरिफिकेशन जो होता है ये वंस इन 2 ईयर, 2 साल में एक बार इसका वेरिफिकेशन होना चाहिए। ऑप्शन ए के साथ चलिए। Which of the following is called inventory. Inventory देखिए ये जो ऑप्शन दिए गए इस इनमें से किसको इन्वेंट्री बोलेंगे? फिनिश्ड गुड, इसको भी इन्वेंट्री बोलेंगे। रॉ गुड्स, रॉ मटेरियल, इसको भी बोलेंगे। स्क्रैप जो होगा ये भी इन्वेंट्री में आएगा, तो ऑल ऑफ दी एबव हो जाएगा। ऑप्शन डी के साथ चलिए। The item which have not issued for past 2 years and are not likely to be issued within next 2 years are known as. तो ऐसा आइटम जो कि पिछले 2 साल में इसका इशू नहीं हुआ है और अगले आने वाला अगले 2 साल में भी इसको इशू होने का चांस नहीं है, तो इसी प्रकार का आइटम को हम लोग क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे डेड सरप्लस आइटम। जैसे कि बोले थे डेड सरप्लस आइटम और एक मूवेबल सरप्लस आइटम। तो डेड सरप्लस आइटम में 2 साल तक इसका इशू नहीं हुआ है, नेक्स्ट 2 साल का भी इशू होने का संभावना नहीं है, तो इसी प्रकार का आइटम को डेड सरप्लस बोलेंगे। लेकिन मूवेबल सरप्लस जो आइटम रहेगा ये 2 साल तक इशू नहीं हुआ है, लेकिन आने वाला 2 साल के अंदर ये इशू होने का चांस है, तो इसी प्रकार आइटम को मूवेबल सरप्लस स्टोर बोलेंगे। और डेड सरप्लस स्टोर हो जाएगा, 2 साल यूज नहीं हुआ है और आने वाला 2 साल में भी ये इशू होने का चांस नहीं है। Who was the first Indian women to win a Olympic medal? Olympic पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो ये सिंपल आप लोग का हो जाएगा के मालेश्वरी, कर्णम मालेश्वरी, ऑप्शन बी के साथ चलिए।
तो ये भार उत्तोलन में वेट लिफ्टिंग में 2000 सिडनी ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल जी-, जीते थे, जो कि कैटेगरी 54 केजी के लिए ये लड़े थे, इसी में ही ब्रॉन्ज मेडल मिला, मिला था। और ये सबसे पहले भारतीय महिला थी जो कि ओलंपिक गेम्स में मेडल लाए थे इंडिया के लिए, भारत के लिए। What is the full form of RSP? तो यहीं पर देखिए आरएसपी का फुल फॉर्म पूछा है, जो कि रोलिंग स्टॉक प्रोग्राम होता है। रोलिंग स्टॉक प्रोग्राम ऑप्शन देख लीजिए, ऑप्शन बी के साथ चलिए, जो कि प्लान हेड इसके साथ रिलेटेड है, ये भी क्वेश्चन आता है, plan head P H twenty one rolling stock programme के लिए। Who was popularly known as Lokmanya? तो लोकमान्य के नाम से कौन लोकप्रिय थे? तो ये हो जाएंगे Lokmanya Bal Gangadhar Tilak. How many digits are in price list number? तो यहीं पर देखिए प्राइस लिस्ट नंबर, जिसको कि पीएल नंबर बोलते हैं, तो इसका 8 डिजिट होता है। ये ऊपर में ही डिस्कस हुआ है। इसमें मेन ग्रुप, सब, सब ग्रुप, इसके बाद आइटम सीरियल नंबर, इस लास्ट में चेक डिजिट होता है। Which gas is use in inert gas arc welding? तो यहीं पर देखिए जो इनर्ट आर्क गैस वेल्डिंग में कौन सा गैस यूज होता है, तो यहीं पर इनर्ट गैस आर्गन है, तो यही argon gas inert arc gas welding में ही यूज होता है। Which Indian state is known as God's of own country? तो यहीं पर देखिए कौन सा भारतीय राज्य है जिनको बोला जाता है गॉड्स ऑफ ओन कंट्री, तो ये हो जाएगा केरला हो जाएगा, ऑप्शन बी के साथ चलिए। Which test is being carried out to find cracks in bogie? तो बॉगी में ऐसा कौन सा टेस्ट करेंगे जिसका माध्यम से क्रैक है कि नहीं, दरार है कि नहीं, ये पता चलेगा। तो ये हो जाएगा DPT test, dry penetration test. Mechanical property by which wires can be drawn from metal, यांत्रिक गुण जिसके द्वारा धातु से तार खींच जा सकते हैं, तो ऐसा एक प्रॉपर्टी मेटल का, तो जिसका माध्यम से उसको वायर के रूप में उसको हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसी प्रकार का जो प्रॉपर्टी या गुण जो है, इसको हम लोग क्वालिटी है, क्वालिटी जो है या प्रॉपर्टी है, यांत्रिक गुण है, इसको क्या बोलेंगे, ये हो जाएगा डक्टिलिटी हो जाएगा।
What is the colour of acetylene gas cylinder in oxy acetylene welding? तो ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग में एसिटिलीन गैस सिलेंडर का कलर क्या है? जैसे कि बताया गया था ऊपर में, मैरून या रेड कलर। तो ऑप्शन में देखते हैं, तो ऑप्शन में अगर मैरून नहीं होगा तो आप लोग रेड पर चलिए। Who was the first Indian to travel space? देखिए यहीं पर अंतरिक्ष में यात्रा करने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो सिंपल ये राकेश शर्मा जी हो जाएंगे, ऑप्शन सी के साथ चलिए। तो ये आप लोग का जो सोवियत का रॉकेट था, सोवियत यूनियन रूसिया का रॉकेट राकेश शर्मा जी हो जाएंगे अंतरिक्ष यात्रा करने वाले पहले भारतीय, जो कि Soviet rocket Soyuz T eleven में थर्ड अप्रैल 1984 को ये महाकाश यात्रा किए थे। तो ये भी याद रखिए। Which ingredients of paints is use to make colour paint? तो यहीं पर देखिए रंगीन पेंट बनाने के लिए पेंट की कौन सी सामग्री का उपयोग किया जाता है? Which ingredients of paint is use to make colour paint? तो कलर पेंट बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट, इंग्रेडिएंट्स यूज होगा तो इसको हम लोग बोलेंगे पिगमेंट बोल के बोलेंगे। ऑप्शन ए के साथ चलिए। Find the square of 25, तो सिंपल 25 का स्क्वायर पूछा है तो ये हो जाएगा 25 इंटू 25 जो कि हो जाएगा 625, जो कि ऑप्शन में है नहीं, ऑप्शन डी के साथ चलिए। सिलेक्ट एलॉय, यहीं पर मिश्र धातु का चयन कीजिए। तो मिश्र धातु कौन सा है तो यहीं पर देख लीजिए, ऑप्शन ठीक से देखेंगे तो यहीं पर आप लोग को मिलेगा ब्रास या जिसको कि पीतल बोलते हैं, ब्रास जो कि कॉपर प्लस जिंक का मिश्र धातु होता है। ये आप लोग का तांबा प्लस जस्ता, जस्ता उसको मिला के ही पीतल बनता है, तांबा और दस्ता को मिला के पीतल बनता है। ब्रास ऑप्शन ए के साथ चलिए।
स्टॉक आइटम है, यहीं पर देखिए स्टॉक आइटम का क्या रहता है, तो पी एल प्राइस लिस्ट नंबर तो रहेगा रहेगा, इसका जो प्राइस लिस्ट नंबर के लिए 8 डिजिट यूज किया जाता है प्राइस लिस्ट नंबर। इसके साथ साथ ये ए एस सी भी स्टॉक आइटम के लिए होता है, जो कि इसका फुल फॉर्म होता है एवरेज एनुअल कंजप्शन या एंटिसिपेटेड एवरेज कंजप्शन। तो यहीं पर ऑप्शन आप लोग सी के साथ चलिए, स्टॉक आइटम है both A S C and P L number. Find micro constituent of iron and steel. Iron और स्टील में आप लोग का सूक्ष्म जो घटक है माइक्रो कंस्टिट्यूएंट आयरन के लिए देखेंगे कौन कौन सा है। तो यहीं पर जैसे कि फेराइट है, सर्वाइट भी है, पियरलाइट भी है, ऑल ऑफ the above हो जाएगा। इसके साथ साथ ऑस्टेनाइट, सीमेंटाइट, बायनाइट, मार्टेंटाइट, ट्रोस्टाइट, लेडेबुराइट, ये सब आप लोग का जो है माइक्रो कॉन्स्टिट्यूएंट है आयरन और स्टील के लिए, ये भी याद रखिए। Length of rectangle is 6 metre and width is 5 metre, find area. तो यहीं पर एक रेक्टेंगल दिया गया है, इसमें आप लोग का लेंथ दे दिया है 6 मीटर और विड्थ दे दिया 5 मीटर। तो आप लोग का लेंथ और ब्रेड्थ दे दिया गया है। एक कंडीशन में आप लोग को एरिया या क्षेत्रफल निकालना है। आयत की लंबाई 6 मीटर और चौड़ाई 5 मीटर, क्षेत्रफल बताइए क्या होगा। तो यहीं पर सिंपल देख सकते हैं, जैसे कि ये सब सिंपल मैथ है, आप लोग आराम से करेंगे। इसमें आप लोग का लेंथ दे दिया है 6 मीटर और यहीं पर विड्थ या ब्रेड्थ दे दिया है 5 मीटर। तो यहीं पर एरिया निकालेंगे, एरिया कितना होगा, ये एरिया तो ये हो जाएगा लेंथ इंटू ब्रेथ जैसे बोलते हैं। तो यहीं पर आप लोग का हो जाएगा six into five metre into metre square metre. तो ये हो जाएगा सिंपल 30 मीटर स्क्वायर या 30 स्क्वायर मीटर। तो यहीं पर ऑप्शन देख लीजिए, ऑप्शन ए के साथ चलिए।
Who is known as wizard of hockey in India? Bharat में हॉकी का जादूगर के रूप में कौन जाने जाते हैं? तो सिंपल क्वेश्चन, मेजर ध्यानचंद। जो मेजर ध्यानचंद है उनको हॉकी का जादूगर, विजार्ड ऑफ हॉकी बोला जाता है। सिलेक्शन फ्यूजन वेल्डिंग, तो देखिए फ्यूज होना, मेल्ट होना, मेल्ट होके जो वेल्डिंग होगा ये किस प्रकार का होगा? तो यहीं पर सिंपल देख लीजिए, जो गैस वेल्डिंग है ये फ्यूजन वेल्डिंग है। नेक्स्ट चलते हैं, who is the first women to become a chief minister of an Indian state? भारतीय राज्य की मुख्यमंत्री बनने वाली पहली महिला कौन है? तो यहीं पर ये इसका आंसर हो जाएगा सुचेता कृपलानी हो जाएगा, ऑप्शन डी के साथ चलिए। तो ये पहली महिला है जो कि सीएम बने थे, चीफ मिनिस्टर बने थे कोई भी स्टेट का। तो ये सुचेता कृपलानी जी जो थे ये बने थे फर्स्ट वोमेन चीफ मिनिस्टर, जो कि ये यूपी उत्तर प्रदेश के लिए इनका कार्यकाल था उन्नीस सौ तिरसठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक इनका कार्यकाल था। Which electrode is used in TIG welding? Tungsten inert gas welding. TIG welding का full form tungsten inert gas welding में कौन सा इलेक्ट्रोड यूज किया जाता है? सिंपल नाम के ऊपर ही आप लोग जान सकते हैं, tungsten inert inert gas welding, इस हिसाब से ये हो जाएगा टंगस्टन हो जाएगा, ऑप्शन ए के साथ चलिए। Who was the first Indian astronaut to travel in space? अंतरिक्ष में यात्रा करने वाले पहले भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? सिंपल यहीं पर एक क्वेश्चन आया हुआ है, ये हो जाएगा Rakesh Sharma ji. Select aluminium ore, aluminium का ओर सिलेक्ट कीजिए, कौन सा एल्यूमिनियम का अयस्क है और एल्यूमिनियम और ये हो जाएगा आप लोग का बॉक्साइट हो जाएगा। इसके साथ साथ आप लोग देख सकते हैं जो मैग्नेटाइट और हेमाटाइट है ये किसका ओर है? ये आयरन का ओर है। और जो गैलेना है जिसको कि लीड सल्फाइड बोलते हैं, lead sulphide P B S, lead sulphide, तो पी बी एस जो है गैलेना, ये आप लोग का किसका ओर हो जाएगा? ये लीड का ओर है।
Select welding defect, welding का डिफेक्ट्स जो है उसको सिलेक्ट कीजिए, चयन कीजिए। अंडरकट ये भी वेल्डिंग का डिफेक्ट है। लैक ऑफ फ्यूजन ये भी वेल्डिंग का डिफेक्ट है, दोष है। पोरोसिटी तो ऑल ऑफ the above हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, राजभाषा रिलेटेड क्वेश्चन है। Who is the chairman of the committee of parliament on official language. यहीं पर देखिए आप लोग का जो committee of parliament on official language, तो इनका अध्यक्ष जो हो जाएंगे ये होंगे होम मिनिस्टर, गृह मंत्री, ऑप्शन डी के साथ चलिए। Which is the prescribed Hindi language training module for central government officers and employees? केंद्रीय सरकारी अधिकारियों और कर्मचारियों के लिए निर्धारित हिंदी भाषा प्रशिक्षण मॉड्यूल कौन सा है? तो यहीं पर देख लीजिए, जो आप लोग का, अ, हिंदी ट्रेनिंग के लिए जो कोर्स है ये प्रबोध है, जो कि आप लोग का प्रीलिमिनरी या प्राइमरी या एलिमेंट्री ये कोर्स है, ये प्रीलिम है या एलिमेंट्री या आप लोग का प्रारंभिक कोर्स है। इसके साथ साथ प्रवीण और प्रज्ञा, और इसके साथ साथ और भी एक कोर्स अभी ऐड किया गया है जिसका नाम है पारंगत। तो ऑल ऑफ the ये एबव हो जाएगा। ये तीनों ही आप लोग का जो हिंदी ट्रेनिंग के लिए कोर्स है। Which schedule of the Indian Constitution describes language? भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची भाषा के वर्णन करती है? तो ये आठवीं अनुसूची, eight schedule. What will be the language of public interest litigation in Supreme Court? सर्वोच्च न्यायालय में जनहित याचि-, याचिका की भाषा क्या होगी? तो जैसे कि कोई भी मुकदमा चलता है, केस चलता है, तो इसमें जो याचिका जारी किया जाएगा तो ये आप लोग का हाई कोर्ट हो, सुप्रीम कोर्ट हो, ये ओनली इंग्लिश में होना चाहिए। What will be the language of public interest litigation in Supreme Court? सर्वोच्च न्यायालय में जनहित याचिका की भाषा क्या होगी? ये ओनली इंग्लिश होगा, ये सुप्रीम कोर्ट हो या हाई कोर्ट हो। When was the official language act pass? राजभाषा अधिनियम कब पारित हुआ था? 10 मई 1963 को।
How many language does Indian constitution consist presently? वर्तमान में भारतीय संविधान में कितनी भाषाएँ हैं? तो ये आठवीं अनुसूची में अभी 22 लैंग्वेज है, जो कि इनिशियली शुरुआत में इसमें 14 लैंग्वेज था, 14 भाषा था। How many Lok Sabha members are there on the committee of parliament on official language? संसदीय संसद की राजभाषा समिति में कितने लोकसभा से सदस्य होते हैं? लो लोकसभा से 20 के संख्या में और राज्यसभा से 10 के संख्या में, तो टोटल मेंबर होते हैं 30 के संख्या में। If a letter is received fully in Hindi, what will be the language of its reply? यदि कोई पत्र पूर्णतः हिंदी में प्राप्त होता है तो उसके उत्तर कौन से भाषा में देना चाहिए? तो ये हो जाएगा हिंदी में ही। जो लेटर हिंदी में रिसीव किए हैं उसका रिप्लाई भी हिंदी में दीजिए। Section 4 of official language act is related to, तो यहीं पर देखिए official language, official language act राजभाषा अधिनियम का धारा 4 किसके साथ रिलेटेड है? तो ये हो जाएगा constitution of committee on official language, राजभाषा के ऊपर समिति का गठन, राजभाषा के ऊपर समिति का गठन के बारे में ये धारा 4 ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट यही रिलेटेड है, यही बताता है। Which is the official language of Arunachal Pradesh? Arunachal Pradesh की राजभाषा कौन सी है? ये सिंपल इंग्लिश हो जाएगा, ऑप्शन सी के साथ चलिए। तो चलिए फ्रेंड्स, यहीं पर AJMER CARRIAGE WORKSHOP NORTH WESTERN RAILWAY का JE C&W departmental question paper solve कर रहे थे, जो कि 8 जून 2024 को कंडक्ट हुआ था। तो यहीं पर ख़त्म हो रहा है। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए, और आप लोग डेली देखिए कम्युनिटी पेज में क्वेश्चन पोस्ट हो रहा है, वहीं पर जाके भी आप लोग एक्स्ट्रा प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो फिर कोई डिवीज़न का पेपर लेके आप लोग के सामने हाजिर होंगे। तब तक के लिए बढ़िया से प्रैक्टिस कीजिए, प्रिपरेशन कीजिए।